पादर की डेथ हो जाने के पाथ मदर बच्चों को अपने पैरेंट्स की हाव पर लीकर जाती है कुछ रीजन्स की वज़े से बच्चों को घर में छुपकर रहना पड़ता है यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको फ्लावर सिंदैटी यह 2014 की एक हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेन करने वाल हूँ अगर आपको व्यूड़ अच लगता है तो प्लीजे से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिन अगस्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी कयरेक्टर कैथरेन ही हमसे बात कर रही थी फो कहती है कि लाइफ में कब क्या टर्न आ जाहे इसके बारे में आप बता नहीं सकते है पहले तो हमारी लाइब बहुत ही perfect थी पर उसके बाद बहुत ही dangerous से turn आए अब यह सब क्या था यह हमें flashback में पता चलेगा हम Catherine की family देखते हैं जिसमें उसके छोटे से twin brother और sisters थे और एक बड़ा brother था जिसका नाम था Christopher Mother का नाम था Corin और father का भी नाम Christopher ही था आज जो घर पर आये तो उन्हें देखका सब लोग बहुत ही excited थे father ने भी सब के लिए gift लाया था mother के लिए उन्होंने एक बहुत ही expansion निकलेश लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ garden में खेल रहे थे Catherine अपने father से बात करती है कहती कि आप इतना जादा दूर मत जाया करी है वोने मिस करती है घर में सब लोग बीजी होते है और उस पर कोई भी धार नहीं दे पाता वो और कुछ बता पाती इसे पहले कोरिन अच्छी दरीगे से तयार होकर बाहर आ की वो excited थी क्योंकि father को promotion मिल गया अब वो और भी जादा बीजी हो जाएंगे इस बात से gathering को बहुत बुरा लगा वो upset होकर अपने room में चली गई फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आए एक बहुत ही expensive necklace उसे gift करते है फादर ने गाक में जो भी कर रहो इस सब कुछ हमारी family के लिए है नेक्सिर में हम देखते हैं कि इनकी घर पर बड़े party थी फादर ज़रा लेट हो गय है दोर पर नौक आई पर ये police की थी फादर का accident हो चुका था और उनकी date हो जाती है सब लोग को बहुत शौक लगा ट्विंस को तो अपने फादर की बहुत ज़ादे याद आती थी कोरिन बहुत ज़ादे डिस्टब होने लगी उसके पास पैसे भी नहीं थे कैथरीन ने पूछा क्या हम ठीक रहेंगे कोरिन गहती है मेरे पास कोई भी skill नहीं है मैं सुन्दर थी इसी वज़े से मेरी तुम्हारे फादर के साथ शादी हुई थी और वो कुछ ना कुछ करने का तो ट्राय कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पहले क्लास भी छुट जाता है कोरिन ने बहुत सारे लेटर्स लिक कर इने पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बात कोरिन को लेटरस का रिपला आता है उसने फिर अपने सब बच्चे को कहा कि अब हम जाकर मेरे पैरंट्स के यहां रहने वाले बच्चे शौक टोक है क्योंकि उन्हें कोरिन के पैरंट्स के बारे में पता ही नहीं था कोरिन ने का मैंने मेरे पैरंट्स के मर्जी के खिलाब शादी की थी तो इसी वज़े से वो हम पर बहुत गुस्सा थे अब वो फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उन्हें वहाँ पर जाना पड़ेगा और कोरिन ने प्रामिस किया कि मेरी पैरंस बहुत ही जादा रीच है यहां पर इनकी जो भी सब चीजे थी इससे जादा वो उन्हें पाई कर कर देगी क्योंकि वैसे भी यह लोन पे नहीं कर पाई तो इस वज़े से बैंक सारी चीजे इनकी ले लेगी इसके बाद एक कोरिन की सीटी में पहुँचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे रात में बहुत टाइम तब वाक करते करते वो कोरिन के घर पर आ गए कोरिन की मदर दर्वाजा खोलती है इसका नाम था ओलिविया ओलिविया ने कहा कि देखो बिल्ली अपने साथ क्या लेकर आई वो कोरिन को हमेशा बिल्ली बुलाया करती थी बच्पन से ओलिविया ने कोरिन को हेटी किया है क्योंग कोरिन अपने फादर से close थी ओलिवया ने बच्चों को एक उपर का कमरा दिया जहाँ अबर कोरिन की फादर उन्हें देख ना पाया बच्चे घर में है ये एक secret था कोरिन अपने फादर को कुछ भी बताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरिन ने समझा दिया कि मेरे फादर बहुत ही old है वो कभी में मर सकते है एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से accept कर लिया फिर हम million बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरिन ने कहा कि में दिन बर यहाँ पर नहीं रह सकती वो बीच बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अगली सुबा ऑलिविया बच्चों के लिए खाना लेकर आए इसने कहा कि दिन बर तुम्हें खाना है मैं फिर से तुमसे मिलने के लिए नहीं आऊंगी या इस रूम में थोड़ा भी आवाज नहीं होना चाहिए अगर ट्विन्स को खेलना है तो उपर एटिक है वहाँ पर वो खेल सकते है बातरूम यूज करते वक कभी भी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने कहा कि अगर तुम्हारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहाँ पर रह रहे हो तो बहुत ही बुरा होगा बच्चे फिर उपर एटिक देखने के लिए के ट्वियन्स कोई जगा खेलने के लिए अच्छे ही नहीं लगती है पर इनके पास कोई पी आप्शन नहीं था इसे ज़रा इंटरस्टिंग बनाने के लिए कैथरिन और क्रिस्टोफर ने उनके लिए जुला बना दिया रात में कोरिन सबसे मिलने के लिए आए ट्वियन्स उसे कहते हैं हमें यहाँ पर नहीं रहना और बहुत ही बोर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरिन उन्हें समझा दिया है कि तुम्हें कैथरिन और क्रिस्टोफर का सब को चीज़े सुननी चाहिए ट्वियन्स मानते नहीं और हल्ला करने लग गए तब ही ओलिवया आ गए उसने जोर से एक ट्वियन को मारा कहा कि इस घर में इस तरीके से चीज़े नहीं चलेगी कोरिन इस पर गुसा हो जाती है कहती है तुम मेरे बच्चों को हाथ नहीं लगा सकते वरना मैं यहां से चली जाओंगी ओलिवया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीज़ी हाँ पर चलेगी उसने कोरिन को अपना शर्ट निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वज़े से ओलिवया ने कोरिन को बहुत मारा था बच्चे भी यह देखकर डर जाते हैं ओलिवया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की संतान हो यह बात बहुत ही अजीब थी यही चीज़ कैथरीन वंडर गर दिया किसका क्या मतलब हुआ कोरिन ने उसे समझाया कि जब मैं छोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इससे वज़े से अपने फादर के बहुत ही क्लोस थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग-अलग चीज़े पताय करती थी स्लोली स्लोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थे तो इस वज़े से मैं घर में अकिली पड़ गए तब ही मेरे फादर का हाफ ब्रेदर हमारे पास रहने के लिए आया तुकि उसकी मदर की डेथ हो गई थी यानि कि वो कोरिन का इंडारेक्टली अंकल था वो बहुत हैंडसम और काइन हांटेड था कोरिन और उसमें प्यार हो गया इन दोनोंने भाग कर शादी कर ली और इसे वज़े से इनकी फैमिली इन पर बहुत ज़्यादा कुछ साह हो गई थी फादर ने भी कोरिन को उनकी विल से निकाल लिया था अलिविया ने कोरिन को कहा था कि अगर तुमारे बच्चे हुए तो अबनॉर्मल होंगे पर इसा कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद नेक से नम देखते हैं ट्विन से के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था औलिविया ने कैथरिन से पुछा क्यों इए क्रिस्टोफर गार्ड कर रहा है वो एक बहुत अच्छा पेंटर है औलिवया पुछती है क्भी उसने तुमारी पेंटिंग में आई है क्या तुमें कबड़े निकालने के लिए उसने कहा कैथरीन को ये बात बहुत ही confusing लगी All U.S. समझती थी जिस तरीके से कोरिन का अपने अंकल के साथ affair हुआ उसी तरीके से इन brother sister में भी कोई relationship हो सकती है अब इसके बात थोड़ी दिन बीट गए थे और कोरिन बच्चों को देखने के लिए आई ही नहीं वो आने के बात कहती है कि मुझे पूरा time मेरे father के साथ ही बिताना पड़ा वो sailing गई थी उनके साथ picnic पर गई थी ये बात कैथरीन को अच्छी नहीं लगती उसने कहा एक मंद हो गया तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने father को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के grandchildren को accept ना करे कोरीन अब उन्हें सच बदाती है कहती कि मेरे father ने मुझे माफ किया पर एकी condition पर कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं अब वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती father बुड़े है तो उनके मरने का इंतजार इन्हें करना पड़ेगा Catherine upset थी पर Christopher से समझाता है कि जल्द से ये time भी गुजर जाएगा उनकी twin sister उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो high dance सी खेलते हुए एक box में burn हो गया था इसे जल्दी से जाकर एक खोलते तो unconscious हो चुका है Catherine ने उसे hot water में बहुत heat किया उसके बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें help करने के लिए कोई आया भी नहीं था इसके बाद और भी time गुजर जाता है अब directly Christmas आ चुका था Catherine जड़ा positively कहती है कि हमें Olivia के लिए गिफ्ट बनाना चाहिए ये गिफ्ट बनाने के बाद Olivia सिर्फ इसे देख लेती है और वेसे ही fake कर चली गई कोरिन जब इन्हें मिलने के लिए तो बहुत सारे गिफ्ट लेकर आए बच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे तो उनके लिए टिवी भी लेकर आती है उसने Catherine के लिए बहुत ही beautiful सा ड्रेस लाया हुआ था Catherine ने कहा कि ड्रेस बहन कर हम जाएंगे कहा हमेशा ऐसे हाइड होकर नहीं रह सकते है आज घर में Christmas की पार्टी थी तो Catherine और किस्टोफर दोनों आने की जित करते है कोरिन भी इसके लिए मान गई उन्हें पार्टी में लेकर गई पर उपर के लिकर कैबिनेट में उन्हें बन करकर रखती है जहां से उस सिर्फ पार्टी देख सके एक बॉटर लेने के लिए ओलिवया उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है पार्टी में फर्स टाइम हम कोरिन के फादर को देखते है वो बहुत ही बुड़े थे कोरिन के फिर से फैमिली में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत ही एक्सपेंस उने एक लिए इस गिफ करते है पार्टी के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो कोरिन को एक आदमी के साथ हो देखते है उसे कह रहा था कि हमारी लाइफ एक साथ स्टार्ट करने के लिए में रूख नहीं सकता वो उसे कही दूर लेकर जाना चाहता था कैथरीन को एबाद अजीब लगी पर क्रिस्टोफर कहता है कि मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कोरिन कहती को मेरे फादर का लॉयर है हमें उसकी जरुरत है हमें मेरी मनजिल के बहुत करीब हो उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल ये सब किया था वो गहती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी एड़िस कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते जादा वरी मत करो एक्चुल में कोरिन उन्हें मैनोपलेट करने लग गई थी वो खुद इतनी लाल जी है तो कभी भी इस सब छोड़ कर नहीं जा सकती एक दिन उपर क्रिस्टोवर लड़कियों की मैगजिन्स देख रहा था कैथरिन जब यह उसे पूछती है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैथरिन ने कोरिन से पूछा कोरिन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो यह अलग-अलग चेंजेस तो आने ही वाले है वो कैथरिन के एक ड्रेस लेकर आती है जब यह ड्रेस कैथरिन पहन रही थी तो क्रिस्टोवर उसे देख लेता है यह ज़र आकवर था तो भी उलिविया यहाँ पर आ गए उसे लगता है कि इन दोनों में कुछ चल रहा था उलिवया घुसा हो अगर कोरीन को पनीश करना चाहती थी उसके हेल्स कट करकर पर क्रिस्टोवर उसे मना करता है रात में उलिवया ने कैथरिन के सर पर टार लगा दिया सुबाओने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राय करते हैं पर निकालनी पाते है कैथरिन क्रिस्टोवर से गयती है कि तुम्हारी कोई भी गलती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे कैथरिन के हेल्स के तुम मेरे बहुत पास हो एक दिन कैथरिन जब डान्स प्रैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टोवर और वो मस्ती करने लग गया ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिलके में आकर बाहर जाने के लिए कहा पर फिर भी वो मानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरिन और क्रिस्टोवर को भी बाहर जाना था तो रात में एक रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक ब्यूटिफुल से लेक के पास आए ये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते है कोरिन बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारी लिए चार-पाच मंद के बात वो बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वो हनीमून पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे हैं वो इस तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते हैं क्याथरिन ने कॉरिन से बूछा कि तुमारे हस्बन को हमारे बारे में पता भी है क्याथरिन कुछ भी नहीं बोली और यहाँ से वो चली गई अलिविया के हाथो कोरिन उनके लिए स्वीट्स भेज देती है दोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गए थे क्याथरिन ने क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते है क्रिस्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसो की जरुवत पड़ेगी वो विंडो के पास खड़ा था तो आलिया उस पर बहुत चिलाती है वो उसे कभी भी उसके नाम से नहीं पुकारती तो क्रिस्टोफर कहता है मेरा मेरे फादर की तरह क्रिस्टोफर नाम है इस बात पर ऑलिया और भी ज़्यादा गुस्सा होगी उसे कोड़े से बहुत मारती है कैथरियन ने क्रिस्टोफर की जखम देखी और यह दोनों किस कर लेते हैं अगली दीने दोनों करीब थे और ऑलिय आके तो कहती कि तुम दोनों कर क्या रहे हो क्रिस्टोफर रोते रोते ऑलिया के पैर में गिर गया कहता है कि मुझे बहुत बड़ी भूल हुई है प्लीज मुझे माफ कर दो अलिविया गौर्ड पर बहुत बिलीव करती थी उसने कहा, तुम्हे गौर्ड ही माफ कर सकता है अलिविया के जाने के बाद कैथरीन बहुती ती कंफ्योज़ होगे क्रिस्टोफर से बुछती कि तुम्हें यह सब कर क्या रहे थे क्रिस्टोफर हसने लग क्या उसने ओलिविया की कीश की कॉपी बनाई थी अब वो जब चाहे यहाँ से निकल सकते हैं अब हर रोज राद में जाकर घर से थोड़े-थोड़े पैसे निकालने लग गए ऐसे थोड़े-थोड़े पैसे चुराते हुए इन्हें बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई आप्शन नहीं था एक राद जब यह ऐसे ही निकले हुए थे तो कोरिन का हजबन ड्रंग होकर सोया हुआ था क्यातरिन उसके बास गए वो क्यूरेस थी तो उसे किस कर लेती है इसके बाद वो पैसे लेकर रूम में आके बाहर क्रिस्टोवर फेंस को देख रहा था यह अभी-भी बनवाई कही थी और इस पर इलेक्ट्रिक का शौक पर लगवा रहे थे इस इलेक्ट्रिसिटी को बन करने का स्वीच उसने ढून लिया घर में आकर हो देखता है तो कोरिन और इसका हस्वन बात कर रहा था उसका हस्वन कहता है कि मुझे एक सपना आया जिसमें तुम जैसे एक छोटी से लड़की मुझे किस कह रही थी क्रिस्टोवर समझ गया कि कैथरिन थी तो उस पर बहुत जादा गुसा हो जाता है गुसे में एक दुसरे के साथ ही इंटिमेट हो गए क्रिस्टोवर से कहती है कि अगर तुम सहाओ तो हम ये सब चीज़े बन कर सकते है क्रिस्टोवर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हू एक दिन इनका ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा बिमार हो गया ये बात उन्होंने कोरिन से कही पर फिर भी उसे हस्पिटल ले जाने के लिए मना कर रही थी कैतरिन उसे बहुत भला बुरा गयती है तो इसके बाद उलिविया ट्विन को हस्पिटल में लेकर गई अगली दिन उलिविया इनके पास आई कहती कि तुमारा ट्विन ब्रदर बहुत ही जादा इल था हमने उसे बचाने की बहुत कोशिश की पर कुछ भी कर नहीं पाए उसकी डेथ हो गए इन सब को बहुत ही बुरा लगता है अब एक पल भी यह यहां रह नहीं सकते थे दोनों मिलकर डिसाइड करते हैं कि रात में घर में जो भी ज्वेलरी होगी जितने भी पैसे होंगे सब लेकर यहां से भाग जाएंगे यही चोरी करते हुए मेड की बात उन्हेंने सुने यहां की मेड भी चोरी कर रहे थे वो गहते है कि कॉरिन के फादर के मर जाने के पाद अब वो स्लूली स्लूली सब मेड्स को निकाल रहे है हम खुद का जितना फाइदा कर सके हमें उतना कर लेना चाहिए क्रिस्टोफर को शौक लगता है कि एक्चुल में उसकी ग्रैंड फादर की हालत जरा खराब थी छोटी सिस्टर ने अपना डोनट एक माउस को खिलाय था और माउस की डेथ हो गए इसका मतलब है जो डोनट कोरिन ने उन्हें भेजे थे यह पॉईजनस थे शायद इसी वज़े से इनके छोटे ब्रदर की डेथ हो गए इन सब का आवाज सुनकर ओलिवया उपर आगे उन्हें मार रही थी पर क्रिस्टोफर ने उसकी छड़ी ले ली वो ओलिवया को पकड़ लेता है और सब लोगों को एटिक में जाने के लिए कहा उन्हें पता था कि औलिवया को एटिक में जाने से डर लगता है वो भी उसे घसिटते घसिटते वही पर ले कर गया वो डोर बन कर देता है और यह सब खिड़की से बाहर निकर गया औलिवया वहाँ से नहीं जा पाई उसके हालत बहुत ही जादा खराब होगी इन सब को भागता देग एक सरवन ने उन्हें देख लिया क्रिस्टोफर उसे कहता है कि प्लीज हमें जाने तो हम कोरिन के बेटे है सरवन को भी पता चल गया कि यहाँ पर चल क्या रहा था वो जाकर फेंस की इलिक्रिसिटी बन कर देता है और यह सब यहाँ से भाग गए कैथरीन हम से कहती है अब हम उस प्लेस पर कभी भी नहीं जाएंगे पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदर से हो सकती है मुझ में और क्रिस्टोफर की बीच में जो भी है इस वज़े से कोरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा यही उसके लिए सज़ा होगी क्रिस्टोफर के साथ हो न यह कैथरीन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था इसी के साथ यह मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज ऐसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवी जेकर आधा रहता हो तो प्लीज इस चैनलों का सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटोवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक निम्मुई के साथ तो तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया